नाउ स्टूडेंट्स लेते हैं हम एग्जांपल नंबर 15। ओके, ये लास्ट एग्जांपल है, इसके बाद एक्सरसाइज स्टार्ट करेंगे। अब देखिए इसमें कुछ कॉन्सेप्ट आपको upstream downstream के बारे में पता होना चाहिए। देखो बच्चों, सबसे पहले तो इस क्वेश्चन को करने से पहले आपको फॉर्मूला कुछ पता होना चाहिए। क्या? एक तो फॉर्मूला पता होना चाहिए, speed is equals to distance by time, सबको पता होगा मेरे ख्याल से, speed is equals to distance by time. Okay students, और यहाँ से अगर आपको टाइम निकालना हो, टाइम इधर जाएगा, स्पीड इधर जाएगी, ठीक। So time is equals to क्या हो जाएगा, distance by speed. Okay students, ये आपको पता होना चाहिए। इसके अलावा आपको ये पता होना चाहिए कि अगर हम, ध्यान से सुनिए, अगर हम स्पीड को, अगर हमने डिस्टेंस को किलोमीटर में लिया है, डिस्टेंस की यूनिट किलोमीटर है, टाइम की यूनिट अगर आर है तो स्पीड की यूनिट हो जाएगी आपकी किलोमीटर पर आवर, याद रखिएगा, ठीक। और स्पीड अगर किलोमीटर पर आवर में है तो टाइम आपका निकालना होगा तो आर में आएगा, डिस्टेंस ऑब्वियसली किलोमीटर में होगा। तब जनरली मैथ्स में आपको किलोमीटर पर आवर में स्पीड होता है, डिस्टेंस किलोमीटर में, और आपकी जो टाइम है वो आर में होता है, ठीक। तो टाइम निकालने का फॉर्मूला डिस्टेंस अपॉन स्पीड, एक तो ये पता होना चाहिए। उसके बाद क्या होता है, एक होता है स्टिल वाटर, बात समझो, एक होता है बच्चों स्टिल वाटर। स्टिल वाटर मतलब रुका हुआ पानी, जैसे कि तालाब में, किसी पॉन्ड में, ठीक, स्टिल वाटर। एक होता है स्टिल वाटर, कॉन्सेप्ट समझ लीजिए पहले, ठीक। एक होता है स्टिल वाटर, स्टिल वाटर मतलब रुका हुआ पानी। तो स्टिल वाटर में जो बोट की स्पीड होती है वो बोट की ओरिजिनल स्पीड होती है, ठीक है। सो इन स्टिल वाटर जो बोट की स्पीड होती है, भाई रुका हुआ तालाब है, तालाब मतलब रुका हुआ पानी, एक तो नदी मतलब जैसे स्ट्रीम है, स्ट्रीम मतलब पानी की धारा, पानी अगर फ्लो कर रहा है तो सोचो अगर आप पानी की डायरेक्शन में चलोगे तो आपकी बोट और तेज चलेगी, मतलब एक तो आपका इंजन फोर्स लगा रहा होगा, फिर पानी भी आपको ढकेल रहा होगा, तो आपकी स्पीड बढ़ जाएगी डाउन स्ट्रीम में। डाउन स्ट्रीम मतलब पानी के बहने की डायरेक्शन में आप फ्लो कर रहे हो, बोट को चला रहे हो। अप स्ट्रीम का मतलब जिधर पानी फ्लो कर रहा है उसके ऑपोजिट डायरेक्शन में आप फ्लो कर रहे हो। अभी समझाता हूँ आपको, तो आपकी स्पीड डिक्रीज हो जाएगी। लेकिन आप ये समझो स्टिल वाटर मतलब रुका हुआ पानी, रुका हुआ पानी लिख दूं मैं कहीं पे, स्टिल वाटर मतलब स्टेशनरी वाटर, चल नहीं रहा है, स्टेशनरी मतलब रुका हुआ है, स्टेशनरी वाटर है। अब स्टेशनरी वाटर में जब भी आप बोट चलाओगे तो बोट का जो इंजन है वही फोर्स लगाएगा, यहाँ पे पानी फोर्स नहीं लगा पाएगा। पानी का कुछ फ्रिक्शनल फोर्स होगा वो आप इग्नोर करो, रुका हुआ पानी है तो आपको जो बोट की स्पीड होगी वही बोट की ओरिजिनल स्पीड होगी, बात समझो, ठीक। तो in still water boat have, boat have its original speed, its original speed, ठीक है। ये सब फील करने के लिए क्वेश्चन में लिख लो। बोट की ओरिजिनल स्पीड उसके स्टिल वाटर में होती है, लेकिन अप स्ट्रीम में क्या होता है, देखिए अप स्ट्रीम में क्या होता है, अप स्ट्रीम, अप स्ट्रीम का डायग्राम बनाते हैं हम आपके सामने। ये देखिए अप स्ट्रीम, अप स्ट्रीम का मतलब ये होता है, ध्यान से सुनिए, कि पानी तो इधर फ्लो कर रहा है, ये ब्लू कलर से हमने स्ट्रीम बनाई है, ये स्ट्रीम की डायरेक्शन है, ठीक, ये स्ट्रीम, स्ट्रीम मतलब पानी इधर फ्लो कर रहा है लेकिन बोट इसके ऑपोजिट डायरेक्शन में जा रही है। ये देखिए बोट ये आपकी ऐसे जा रही है, बोट का मोशन ऐसे हो रहा है, ठीक। तो ध्यान से सुनो जरा, ध्यान से मेरी बात सुनिएगा। अगर आपकी जो स्ट्रीम है उसकी स्पीड है आपकी एक्स किलोमीटर पर आवर मान लो, ठीक, कहीं पे लिख लेते हैं यहाँ पे, let the, let the speed of the stream, let the speed of the stream be x kilometre per hour. माना कि स्ट्रीम की स्पीड कितनी है, एक्स किलोमीटर पर आवर, ठीक। तो अब मेरी बात ध्यान से सुनिएगा, थोड़ा दिमाग लगा के तब बताइएगा। एक बात बताइए, आपकी बोट जा रही है ऐसे और पानी फ्लो कर रहा है ऐसे, पानी कितनी स्पीड से फ्लो कर रहा है एक्स, और आपकी बोट कितनी स्पीड से जा रही है वो आप क्वेश्चन में पढ़ लीजिए। बोट की स्पीड कौन सी स्पीड होती है, तो जवाब है स्टिल वाटर में जो स्पीड होती है वही बोट की स्पीड होती है। तो पढ़ो, a motor boat whose speed is 18 kilometre per hour in still water, यानी कि रुके हुए पानी में इसकी ओरिजिनल स्पीड कितनी है, 18 है। तो सुनो ध्यान से, इसकी जो ओरिजिनल स्पीड है रुके हुए पानी में वो कितनी है, 18 किलोमीटर पर आवर है। तो जैसे ही आप इसको अप स्ट्रीम चलाओगे, मतलब पानी के फ्लो करने की अपोजिट डायरेक्शन में चलाओगे, अब आप खुद दिमाग लगाओ आपकी स्पीड बढ़ जाएगी कि कम हो जाएगी, बताओ खुद सोचो। पानी ऐसे जा रहा है और बोट आप ऐसे चला रहे हो तो पानी आपको रोकेगा ना, तो आपकी स्पीड डिक्रीज हो जाएगी, भाई धीरे धीरे चलोगे आप, ठीक है। तो आपके जो बोट की, आपका जो बोट का इंजन था जो ओरिजिनल स्पीड रुके हुए पानी में दे रहा था वो नहीं दे पाएगा। अब 18 स्पीड नहीं मिलेगी आपको, क्या होगा, 18 आपकी स्पीड है और पानी की स्पीड कितनी है जो वाटर फ्लो कर रहा है, ये स्ट्रीम की स्पीड कितनी मानी हमने, एक्स किलोमीटर पर आवर, ठीक। तो आपके बोट की स्पीड को अपोजिशन मिलेगा स्ट्रीम से, तो आपकी स्पीड कम हो जाएगी। कितनी कम हो जाएगी, एक्स किलोमीटर पर आवर कम हो जाएगी। बोट की speed in still water minus up stream की स्पीड, मतलब सॉरी बोट की स्पीड ओरिजिनल वाली माइनस स्ट्रीम की स्पीड। तो अब आपकी बोट कितना महसूस करेगी, ये देखिए, speed of boat, speed of boat अब कहां पर, in up stream, in up stream, up stream में आपके बोट की स्पीड कितनी हो जाएगी, ध्यान से सुनिए, क्या आपके बोट की स्पीड एक 18 होगी? नो, आपके बोट की स्पीड जो हो जाएगी वो हो जाएगी 18 माइनस एक्स हो जाएगी। कितनी हो जाएगी, 18 minus x kilometre per hour हो जाएगी, ठीक। 18 उसकी ओरिजिनल थी और स्ट्रीम, ये देखो यहाँ पे दिखाने के लिए कहो तो मैं आपको दिखा दूं कि बोट की ओरिजिनल कितनी थी 18 और पानी फ्लो कर रहा है कितने से, उधर एक्स किलोमीटर पर आवर से, तो जो नेट स्पीड आएगी वो 18 माइनस एक्स। अब बच्चे ये पूछते हैं कि सर एक्स में से 18 क्यों नहीं माइनस किया? हाँ सही सवाल है। देखो जो बड़ा होगा उसमें से छोटा वाला माइनस करोगे, 18 बड़ा एक्स छोटा है, कैसे पता चला? भैया सुनो, बोट तो तभी तो पानी को अपोज करके चल रही है ना, पानी ऐसे फ्लो कर रहा है और बोट ऐसे फ्लो कर रही है। भाई सीधी सी बात है, बोट का इंजन ज्यादा फोर्स लगा रहा है, बोट की स्पीड ज्यादा है, ऐसे गेस करो, नहीं तो तुम पानी के साथ ऐसे पीछे नहीं चले जाते, तुम्हारी बोट ही नहीं चल पाती, लेकिन बोट तो चल रही है अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन। यानी कि पानी की स्पीड कम है, स्ट्रीम की स्पीड कम है और आपकी बोट की स्पीड ज्यादा है, तो जो नेट रिजल्टेंट स्पीड आपको मिलेगी वो कितनी मिलेगी, 18 माइनस एक्स की मिलेगी, ठीक। तो आप स्ट्रीम में आपके बोट की स्पीड कितनी होगी, 18 माइनस एक्स। अब एक बात बताओ, ध्यान से चेक करो, क्वेश्चन अगर आप पढ़ोगे तो कितना डिस्टेंस ट्रेवल करता है आप स्ट्रीम में, पढ़ो, कह रहा है कि 24 kilometre up stream then to return down stream to the same spot, मतलब 20 किलो, 24 किलोमीटर अप स्ट्रीम जाना है, उसके बाद वापस लौट के आना, तो अभी जाने जाने का देखो आप, ठीक है। तो डिस्टेंस कितना है यहाँ पर, अप स्ट्रीम का डिस्टेंस कितना दिया है, तो यहाँ पर डिस्टेंस जो ट्रेवल करना है कितना ट्रेवल करना है, डिस्टेंस ट्रेवल करना है कितना, 24 किलोमीटर। अब एक बात बताओ, अप स्ट्रीम में 24 किलोमीटर जाने में टाइम कितना लगेगा? टी यू, टी यू का मतलब टाइम इन अप स्ट्रीम, यू का मतलब upstream, time in upstream. Time कैसे निकालते हैं? डिस्टेंस अपॉन स्पीड, ठीक। तो अप स्ट्रीम में 24 किलोमीटर डिस्टेंस ट्रेवल करने में बोट को कितना टाइम लगेगा? तो जवाब है time in upstream is given by distance upon speed. Time कैसे मिलता है? Distance upon speed. Upstream का डिस्टेंस कितना है? 24 किलोमीटर। और अप स्ट्रीम में बोट की स्पीड कितनी है? 18 मत रख देना, 18 माइनस एक्स रखना है। ये लीजिए आर, ये हो गया। अब सिमिलरली आप केस बना लो, एक डायग्राम बना लो किसका? डाउन स्ट्रीम का। तो यहाँ पर हम एक लाइन ड्रॉ करते हैं, ठीक। तो यहाँ पे हम एक लाइन ड्रॉ करते हैं ये इस तरीके से, ओके स्टूडेंट्स। और यहाँ पर हम केस बनाते हैं किसका? डाउन स्ट्रीम का। मतलब समझो ये पानी ऐसे करके फ्लो कर रहा है, ये स्ट्रीम की डायरेक्शन है, ठीक, ये स्ट्रीम की डायरेक्शन है और इधर ही आपकी बोट चल रही है, बोट का मोशन भी आपका इधर ही हो रहा है, ये लीजिए, ठीक। तो इस बार आपके जो बोट की स्पीड है वो कितनी हो जाएगी? Speed of boat in downstream. Downstream का मतलब जिधर स्ट्रीम फ्लो कर रही है उधर ही आपकी बोट जा रही है। तो speed of boat, speed of boat in, in downstream, in downstream, downstream में बोट जा रही है तो उसकी स्पीड कितनी होगी? सोचो, 18 तो बोट की है ओरिजिनल स्पीड, उसमें एक्स ऐड हो जाएगा क्योंकि स्ट्रीम जो फ्लो कर रही है, पानी की जो धारा है उसकी स्पीड कितनी है? एक्स किलोमीटर पर आवर है, ठीक है ना। तो 18 प्लस एक्स हो जाएगा इस बार, ये लीजिए 18 प्लस एक्स से आपकी बोट जाएगी, बोट की स्पीड बढ़ जाएगी बाय एक्स यूनिट्स, ओके। तो 18 plus x kilometre per hour हो जाएगी आपकी बोट की स्पीड डाउन स्ट्रीम में, ठीक। अब सुनो, अगर हम आपसे पूछें कि सेम डिस्टेंस, क्योंकि उसने क्वेश्चन में बोला है, पढ़ लो, कह रहा है कि a motor boat whose speed is 18 kilometre in still water takes 1 hour more to go 24 kilometre upstream than to return the downstream to the same spot. यहां से पढ़ के पता चलता है to return downstream to the same spot. यहां से पढ़ के पता चलता है कि उसको जितना डिस्टेंस वो अप स्ट्रीम में गया था उतना ही डिस्टेंस वो डाउन स्ट्रीम में भी आएगा, यानी कि डाउन स्ट्रीम में लौट के उतनी दूरी पे आएगा। पहले 24 किलोमीटर गया, अब 24 किलोमीटर वापस उसी स्पॉट पे आ जाएगा। तो डिस्टेंस हमको फिर से कितना लेना है डाउन स्ट्रीम में? 24 किलोमीटर ही लेना है हमको डिस्टेंस, ठीक। तो 24 किलोमीटर ही हमको डिस्टेंस लेना है। ओके स्टूडेंट्स, अब सुनो, अब अगर हम आपसे पूछ रहे हैं कि टाइम इन डाउन स्ट्रीम कितना हो जाएगा, तो जवाब है down in time in downstream कितना होगा। टाइम कैसे निकालते हैं? डिस्टेंस अपॉन स्पीड से। तो डाउन स्ट्रीम का भी डिस्टेंस कितना है? 24, लेकिन स्पीड कितनी है बोट की? 18 प्लस एक्स। ऐसे करके हमने क्या किया, हमने अप स्ट्रीम का टाइम निकाल लिया और डाउन स्ट्रीम का टाइम निकाल लिया। अब बहुत खास बात देखेंगे इस क्वेश्चन में, ध्यान से सुनिए, बहुत खास बात है, कलर में चेंज कर देता हूं। अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन आप क्या देखते हो, सुन लो ध्यान से, यहां पे देखिए, अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन आप क्या देखते हो, अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन आप ये देखते हो, उसने क्या बोला आपसे, कह रहा है कि a boat, motor boat whose speed is 18 kilometre in still water takes 1 hour more to go 24 kilometre upstream than to return downstream to the same spot. ठीक, कह रहा है कि 24 किलोमीटर अप स्ट्रीम जाने में ना एक घंटा ज्यादा लगता है रादर देन डाउन स्ट्रीम जाने में, रादर देन उतना ही डिस्टेंस डाउन स्ट्रीम ट्रेवल करने में। भाई देखो ज्यादा टेंशन है आपको, आप खुद सोचो ना, ज्यादा समय कहाँ लगेगा बताओ।
ज़्यादा समय कहाँ लगेगा? अप स्ट्रीम जाने में। सीधी सी बात है भाई, अप स्ट्रीम जा रहे हो, स्ट्रीम के अपोजिट जा रहे हो, आपकी स्पीड डिक्रीज हो जाएगी। स्पीड अगर कम हो जाएगी तो ज़्यादा समय लगेगा ना, सीधी सी बात है। यानी कि जो अप स्ट्रीम का समय है वो डाउन स्ट्रीम से ज़्यादा है, और कितना ज़्यादा है? 1 आवर मोर, एक घंटा ज़्यादा है। तो अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन पढ़ लीजिए, जो टी यू है यानी कि टाइम इन अप स्ट्रीम वो क्या है? 1 मोर है, यानी कि 1 ऐड करो किसमें? टाइम इन डाउन स्ट्रीम में। ये लो, देखा आपने, अप स्ट्रीम में जो समय लगता है वो 1 आवर मोर लगता है किससे? टाइम इन डाउन स्ट्रीम में से। ओके, अब यहाँ पे अगर आप वैल्यू रखोगे तो आपकी इक्वेशन बन जाएगी, ठीक है। हाँ, यहाँ थोड़ा सा हटाना पड़ेगा ये लैंग्वेज, ठीक। देखिए अभी तक क्या आया आपके पास यहाँ पे equation, T U, T U यानी कि अपस्ट्रीम का जो समय है वो डाउन स्ट्रीम के समय से कितना ज़्यादा है? 1 आवर ज़्यादा है। अब रख दो वैल्यू, टाइम इन अपस्ट्रीम निकाला था आपने, कितना आया था? 24 अपॉन 18 माइनस एक्स, तो time in upstream 24 upon 18 minus x is equals to time in down stream कितना था? 24 बाय 18 प्लस एक्स, है ना, 24 बाय 18 प्लस एक्स था, ठीक। और यहाँ पर क्या है, प्लस में 1 है। अब इस इक्वेशन को हम सेकंड पेज पे कॉपी कर लेते हैं और इसको हम सॉल्व कर लेते हैं। चलिए, सो कितना है 24, अब इसको सॉल्व करने की बारी है, 24 upon 18 minus x, time in upstream is equals to time in down stream यानी कि 24 बाय बाय 18 प्लस एक्स और साथ में क्या था, प्लस 1 था। अब ध्यान से सुनिएगा, यहाँ सबसे पहले नीचे ब्रैकेट लगा लो, इसको पकड़ के लेफ्ट में लेके आओ, तो यहाँ से हो जाएगा 24 बाय 18 माइनस एक्स। अब एक बात बताओ, इस पूरे क्वांटिटी के आगे, ठीक, इस पूरे क्वांटिटी के आगे कोई साइन नहीं लगा है 24 के आगे, तो यहाँ प्लस मानेंगे तो उधर आएगा तो लेफ्ट में माइनस हो जाएगा, नीचे का साइन मत चेंज कर देना, 18 प्लस एक्स को 18 माइनस एक्स मत कर देना, ये पूरी एक क्वांटिटी है, इसके आगे प्लस है, लेफ्ट में आएगा माइनस हो जाएगा, तो माइनस ट्वेंटी फोर बाय एटीन और प्लस एक्स, ठीक, ये आ गया, इज इक्वल्स टू में कितना बच गया, प्लस वन, यानी कि 1 बच गया। अब सुनो क्या करेंगे, ऐसी इक्वेशंस को हमने आपको सॉल्व करना सिखाया है, करना कुछ नहीं है इसमें आपको। देखिए बच्चों, यहाँ पर आप एक काम करो, 18 माइनस एक्स और 18 प्लस एक्स का एलसीएम ले लो, ठीक है। तो LCM of, LCM of 18 minus x and 18 plus x, okay students, इसका एलसीएम ले लोगे कितना आ जाएगा, दोनों को मल्टीप्लाई कर दो बस, यानी कि इसका एलसीएम आ जाएगा 18 माइनस एक्स इंटू 18 प्लस एक्स, यही इसका एलसीएम है। तो हमने आपको बताया था पीछे के क्वेश्चन में कि जैसे ही आपको पी वाई क्यू का फॉर्म का मिले तो नीचे जो आपको नंबर दिखाई पड़ा या एक्सप्रेशन दिखाई पड़ा उसका एलसीएम ले लो, 18 माइनस एक्स 18 प्लस एक्स, जितना एलसीएम आ जाता है उस एलसीएम से बोथ साइड मल्टीप्लाई कर दो, यानी कि हम लिखेंगे क्या, multiplying Multiplying by by LCM कितना है, multiplying by 18 minus x into 18 plus x both side, ठीक, बोथ साइड, बोथ साइड हम क्या करेंगे, 18 माइनस एक्स और 18 प्लस एक्स से मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक। तो कितना हो जाएगा, ध्यान से करो, पहले इसको ब्रैकेट कॉपी कर लो, ठीक, 24 बाय, मतलब पहले पूरा इतना कॉपी कर लो जो ऊपर लिखा है, 18 माइनस एक्स और माइनस 24 बाय 18 प्लस एक्स, और यहाँ पे करली ब्रेसेस लगा दो ऐसे करके, पूरा पहले ब्रैकेट में ले लो, है ना, इज इक्वल्स टू वन। अब क्या किया हमने, हमने क्या करना है, लेफ्ट हैंड साइड भी मल्टीप्लाई करना है किससे, एलसीएम से। एलसीएम कितना है, 18 minus x into 18 plus x, ये लेफ्ट हैंड साइड भी मल्टीप्लाई किया और राइट हैंड साइड भी करेंगे वन में भी एलसीएम से। एलसीएम कितना है, 18 minus x into 18 plus x, ठीक, ये हो गया। अब ध्यान दें, ये पूरा मल्टीप्लिकेशन पहले फर्स्ट टर्म में मल्टीप्लाई करेगा, तो यहाँ से क्या आ जाएगा, यहाँ से आ जाएगा आपके पास, देखो 18 minus x into 18 plus x, है ना, और इंटू में, इंटू डॉट का मतलब इंटू, इंटू में 24 बाय क्या है, 18 माइनस एक्स। आप चेक कर सकते हो, ये पूरा जाएगा फर्स्ट टर्म में मल्टीप्लाई करेगा, फिर माइनस कॉपी करेंगे, और ये पूरा जाएगा सेकंड टर्म में मल्टीप्लाई करेगा, यानी यानी कि ये पूरा आएगा और यहाँ भी मल्टीप्लाई करेगा सेकंड टर्म में, यानी कि 18 minus x into 18 plus x into 24 by 18 plus x is equals to one से इसमें मल्टीप्लाई करोगे फर्क पड़ेगा नहीं, one into this whole thing इतना ही आ जाएगा, यानी कि 18 माइनस एक्स इंटू 18 और प्लस एक्स, ठीक है। नाउ अब ध्यान दे बच्चे, 18 माइनस एक्स से 18 माइनस एक्स कट जाएगा क्योंकि सब कुछ मल्टीप्लाई में है यहाँ पर। इसी तरीके से 18 प्लस एक्स से 18 प्लस एक्स कट जाएगा, ठीक है ना। और यहाँ से आपके पास आ जाएगा, अगर आप ध्यान दें सो यहाँ से आपके पास आ जाएगा बच्चों, ध्यान दें, यहाँ बचा आपके पास 18 प्लस एक्स इंटू ट्वेंटी फोर, इसको आप 24 इंटू एटीन प्लस एक्स भी लिख सकते हो। तो यहाँ से बचा 24 इंटू एटीन प्लस एक्स, ठीक, फिर माइनस, ये वाला माइनस क्या बचा 24 इंटू एटीन माइनस एक्स, ठीक, फिर 24 into eighteen minus x into twenty four करो या 24 इंटू एटीन माइनस एक्स करो, बात क्या है, सेम है, ठीक। और इज इक्वल्स टू में क्या बच गया, अब सुनिए खास बात, इज इक्वल्स टू में ये आपके पास बचा है 18 minus x into eighteen plus x, यहाँ आइडेंटिटी लग जाएगी a plus b a minus b, याद है ना आपको, अलग कलर से मैं आपको करके दिखाता हूँ। ये देखिए क्या होता है, a minus b into a plus b, ये क्या होता है आपका, a square minus b square होता है। तो बताओ 18 माइनस एक्स, 18 माइनस एक्स और 18 प्लस एक्स, ये क्या होगा आपका, 18 का स्क्वायर यानी कि ए स्क्वायर और माइनस बी स्क्वायर यानी कि एक्स स्क्वायर, ये लो। और 18 का स्क्वायर कितना होता है, 18 इंटू एटीन करके देख लीजिए कितना होता है, एट एट ज़ा सिक्सटी फोर, सिक्स एट वन जा eight plus six fourteen into one eight ज़ा एट और वन वन ज़ा वन, ठीक, four eight plus four twelve one, three hundred twenty four होता है, ठीक है, eight eight sixty four, six eight one six fourteen, eight one eight ज़ा एट, वन ज़ा one, four eight plus four twelve one, ठीक है, थ्री हंड्रेड ट्वेंटी फोर हो गया, ठीक है स्टूडेंट्स। तो इस तरीके से एटीन का जो स्क्वायर होता है वो कितना होता है, थ्री हंड्रेड कितना होता है, थ्री हंड्रेड ट्वेंटी फोर आ गया, एटीन का स्क्वायर, एटीन इंटू एटीन और माइनस का एक्स स्क्वायर, यानी कि ये पूरा सॉल्व होके कितना आ जाएगा, ये पूरा सॉल्व होके A minus B A plus B A square minus B square से three twenty four minus x square आ जाएगा, तो राइट हैंड साइड होगा three twenty four minus x square हो गया, ये लीजिए, ठीक, नोट करिए बच्चे, नोट करिए, नोट कर लें स्टूडेंट्स फटाफट सभी बच्चे, कर लिया, चलो अब देखो, अब यहाँ पे वापस आ जाइए, टेंशन है नहीं कोई, ट्वेंटी फोर इंटू एटीन, तो ये हो गया twenty four into eighteen, okay, और प्लस, क्योंकि यहाँ बाहर प्लस है तो प्लस प्लस, ये देखो प्लस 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 और twenty four into x, twenty four x, ये लो। फिर अब ध्यान देना, अब वेरी इंपॉर्टेंट, ये वाला यहाँ माइनस है, ठीक, तो माइनस ट्वेंटी फोर इंटू एक्स हो जाएगा पहले तो, sorry minus twenty four into eighteen हो जाएगा, फिर ये वाला माइनस और ये वाला माइनस, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, twenty four into x, twenty four x हो जाएगा, इज इक्वल्स टू में कितना आएगा, three twenty four, three twenty four और माइनस का एक्स स्क्वायर, ये लो, ठीक। अब सुनो बच्चों, ध्यान दो, ट्वेंटी फोर इंटू एटीन को सॉल्व करने की जरूरत नहीं है, क्यों सर, क्योंकि जितना ये आएगा उतना ही आएगा और ये नेगेटिव आएगा, ये पॉजिटिव आएगा, भाई ट्वेंटी फोर इंटू एटीन कुछ तो होता होगा ना, जो भी होता होगा वो यहाँ पर देखो ये प्लस का साइन आ गया तो ये पॉजिटिव में आएगा और ये पूरा माइनस में आएगा, तो एक माइनस में होगा एक प्लस में कट जाएगा, ठीक। अब बचा क्या, ट्वेंटी फोर एक्स और प्लस ट्वेंटी फोर एक्स कितना हो जाएगा, फोर्टी एट एक्स, ये लो भाई twenty four x plus twenty four x, forty eight x is equals to में क्या हो गया, थ्री ट्वेंटी फोर माइनस में एक्स स्क्वायर। अब हम नेक्स्ट स्टेप में क्या करेंगे, माइनस एक्स स्क्वायर को लेफ्ट हैंड साइड लेके आएंगे तो इधर आके फोर्टी एट एक्स में ऐड हो जाएगा, फोर्टी एट एक्स और प्लस एक्स स्क्वायर और इज इक्वल्स टू में होगा थ्री ट्वेंटी फोर, सही है। अब थोड़ा सा इसको रीअरेंज करके लिख लो, एक्स स्क्वायर को पहले लिख सकते हो आप और प्लस का फोर्टी एट एक्स तो है ही है, ठीक, ये हो गया, इसको रीअरेंज कर लिया और थ्री ट्वेंटी फोर लेफ्ट में आएगा तो minus three twenty four is equals to में जीरो हो जाएगा, ये लीजिए। तो ये बन गई आपकी यहाँ पर quadratic equation. Okay students, x square plus forty eight x minus three hundred twenty four is equals to zero. अब इसको हमें करना होगा सॉल्व, कितना है एक्स स्क्वायर और प्लस फोर्टी एट एक्स और minus three hundred twenty four is equals to zero. अब हम इसको कंपेयर करेंगे स्टैंडर्ड फॉर्म से। स्टैंडर्ड फॉर्म क्या होता है क्वाड्रेटिक इक्वेशन का, ए एक्स स्क्वायर और प्लस बी एक्स और plus c is equals to zero. तो एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट यहाँ कितना है वन और यहाँ पे एक्स स्क्वायर कोफिशिएंट ए, यानी कि ए की वैल्यू हो गई वन और यहाँ पे एक्स का कोफिशिएंट फोर्टी एट, यहाँ पे एक्स का कोफिशिएंट बी, बी की वैल्यू हो गई फोर्टी एट और सी की वैल्यू हो गई माइनस थ्री ट्वेंटी फोर, सी की वैल्यू हो गई माइनस थ्री हंड्रेड ट्वेंटी फोर, ये लीजिए।
अब यहाँ से क्वाड्रेटिक फॉर्मूला लगा दीजिए, x is equals to minus of b और plus minus root over b square minus four a c whole divided by two a, ये लीजिए। चलिए सॉल्व करते हैं, तो यहाँ से आ जाएगा x is equals to minus ऐसे ही रहेगा, ये वाला माइनस ऐसे ही रहेगा और b खुद ही, अच्छा b तो पॉजिटिव है कोई बात नहीं, तो b की वैल्यू कितनी है 48 है, तो माइनस फोर्टी एट आ गया है और plus minus square root of, अब ये b square minus four a c को अलग से सॉल्व कर लीजिए, ठीक। सो बी स्क्वायर और माइनस फोर ए सी को अलग से सॉल्व कर लेंगे, b कितना है जाके देखिए 48, तो 48 का स्क्वायर है ना, और minus four into a into c, four into a, a कितना है वन और सी कितना है, सी आपका minus three hundred twenty four, minus three hundred twenty four, ठीक। नाउ 48 का स्क्वायर कितना होता है, सॉल्व करना पड़ेगा हम लोगों को, 48 इंटू फोर्टी एट, ठीक, 48 इंटू टू मत कर देना, 48 स्क्वायर मतलब 48 इंटू फोर्टी एट, एट एट ज़ा सिक्सटी फोर, सिक्स जाएगा, एट फोर ज़ा थर्टी टू, थर्टी टू plus six होता है थर्टी एट, ठीक, एट एट ज़ा सिक्सटी फोर, सिक्स एट फोर ज़ा thirty two, thirty two plus six thirty eight, cross लगाएंगे यहाँ, फोर एट ज़ा थर्टी टू, यहाँ पे जाएगा थ्री, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन प्लस थ्री नाइनटीन, ठीक, four eight plus two ten, one जाएगा, nine plus three twelve plus one thirteen, one जाएगा, two, two three zero four, ठीक, two three zero four. Okay students, तो कितना आ गया 48 का स्क्वायर टू थ्री जीरो फोर। अब माइनस माइनस प्लस होता है और four into one four, four into three twenty four, so three twenty four को फोर से मल्टीप्लाई करिए, फोर फोर जा सिक्सटीन, वन फोर टू जा eight plus one nine, four three जा twelve, twelve hundred ninety six, twelve hundred ninety six, ठीक। अब टू थ्री जीरो फोर में ऐड करेंगे हम लोग क्या, टू थ्री जीरो फोर में ऐड करेंगे 1296। चलिए ऐड करिए, six plus four ten, one जाएगा, nine plus one ten, one जाएगा, three plus three six, two plus one three, thirty six hundred आ गया। तो इस तरीके से बच्चों आपका जो b square minus four a c वो थर्टी सिक्स हंड्रेड आया, which is greater than zero, जो कि पॉजिटिव है। हमने बताया था आपको b square minus four a c अगर पॉजिटिव आएगा या जीरो आएगा तो रियल रूट्स एग्जिस्ट करेंगे, यानी कि यहाँ पर एक्स की वैल्यू निकाल पाना पॉसिबल है। ठीक है स्टूडेंट्स, इतना कॉपी करिए पहले, फिर मैं आपको आगे बताता हूँ। कॉपी कर लीजिए, कर लिया, चलो। तो b square minus four a c कितना आ रहा है, थर्टी सिक्स हंड्रेड आ रहा है। ओके स्टूडेंट्स, नाउ यहाँ पे लाके फिल करिए, माइनस बी, बी कितना है forty eight, plus minus root over b square minus four a c कितना आ रहा है, थर्टी सिक्स हंड्रेड आ रहा है, ठीक, divided by two into a, so two into a, a कितना है, ए आपका वन है, ठीक, ऐसा हो गया। नाउ अब देखते हैं, देखिए बच्चों यहाँ पर थर्टी सिक्स हंड्रेड का स्क्वायर रूट कितना आ जाएगा, सिक्सटी, इतना तो सबको पता होगा, देख लीजिए। थर्टी सिक्स हंड्रेड को आप क्या लिखोगे बताओ, इसको लिखोगे आप थर्टी सिक्स इंटू हंड्रेड, ठीक, थर्टी सिक्स का स्क्वायर रूट कितना होता है सिक्स, और हंड्रेड का square root ten, six ten ज़ा सिक्सटी, लो क्या दिक्कत है।
ठीक है। तो इस तरीके से 36 का 100 का स्क्वायर रूट कितना आ जाएगा, 60 आ जाएगा। तो यहाँ से आ जाएगा आपके पास x is equals to minus forty eight और plus minus square root of thirty six hundred आ गया 60 divided by two into one is two. अब क्या करेंगे, एक बार बीच में प्लस लेंगे, एक बार माइनस, और स्टार्टिंग में जो माइनस फोर्टी एट है इसको हम ऐसे ही रहने देंगे, 48 का साइन मत चेंज कर देना, ठीक है ना। तो एक बार हमने क्या किया, x is equals to minus forty eight, x is equals to minus forty eight और बीच में क्या लिया, प्लस लिया सिक्सटी बाई टू, और दूसरी बार हम क्या करेंगे, x is equals to minus forty eight ऐसे ही रहेगा और बीच में क्या ले लेंगे, माइनस सिक्सटी ले लेंगे डिवाइडेड बाय टू। चलिए सॉल्व करते हैं। तो यहाँ से आ जाएगा कितना, x is equals to minus forty eight. अब देखो सिक्सटी माइनस फोर्टी एट कितना होता है, ट्वेल्व हो जाता है, है ना भाई, सिक्सटी पॉजिटिव है और forty eight negative, sixty minus forty eight twelve, so twelve by two, two one ज़ा टू होता है, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, सिक्स अपॉन वन सिक्स होता है, यानी कि x is equals to six क्या किलोमीटर पर आवर। तो स्पीड ऑफ द स्ट्रीम को आपने कितना माना था, पानी कितने, अ, स्पीड से फ्लो कर रहा होगा, सिक्स किलोमीटर पर आवर से। यहाँ से x बराबर माइनस माइनस प्लस, ठीक है, eight six plus four ten, minus one hundred eight by two, two one ज़ा टू, टू फाइव ज़ा फोर ज़ा, ठीक। तो x बराबर कितना आ गया, माइनस फिफ्टी फोर। अब सुनो, स्पीड कभी नेगेटिव हो नहीं सकती, इसलिए ये वाली वैल्यू रिजेक्ट कर देंगे। Speed can not be negative, speed negative नहीं होती भाई, ठीक। तो स्पीड कैन नॉट बी नेगेटिव। तो फाइनल आंसर आ गया speed, speed of the stream, stream की स्पीड को आपने एक्स माना था, speed the stream is, is six kilometre per hour. ये लीजिए, यही आपका आंसर है, मैच कर सकते हो, बिल्कुल सही आंसर है। ओके स्टूडेंट्स, नाउ अब ये देखिए, ये आपका है, यहाँ पे देख लीजिए आप, ये आपका फर्स्ट पेज है, ठीक है, ये आपका फर्स्ट पेज है, स्क्रीनशॉट ले सकते हो आप। फिर यहाँ पे आ जाओ, ये आपका सेकंड पेज है, स्क्रीनशॉट ले सकते हो आप, ले लीजिए। उसके बाद ये है आपका थर्ड पेज। ओके स्टूडेंट्स, तो इस तरीके से हमने सारे एग्जाम्पल सॉल्व कर लिए हैं।